दूर्वा की ये खासियत है, जितना सिर उठाती है, विनम्रता इतनी ज़्यादा है, पैरों के नीचे रौंदी जाने के बाद भी फिर से खड़ी हो जाती है। इसीलिए देवी देवताओं की पूजा में दूर्वा का बहुत महत्व होता है और दूर्वा को धोकर साफ करके आप पूजा स्थान में रखते हैं और इसके कुछ हम उपाय भी बताने वाले हैं आपको। दूर्वा आपकी किस्मत को चमका सकती है। दूर्वा माता लक्ष्मी और गणेश को विशेष प्रिय है। दूर्वा अगर आप गणेश जी को चढ़ाते हैं तो आपके जीवन में कोई विघ्न बाधा नहीं आती है। और दूर्वा अगर इस तरीके से माता लक्ष्मी को आप अर्पित करते हैं तो माता लक्ष्मी की प्रसन्नता आपको मिलती है और जीवन में कोई अभाव नहीं होता, आपकी खुशियाँ बनी रहती हैं, आपके पास बहुत पैसा आता है। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में आपका स्वागत है। व्यूअर सब्सक्राइबर, आप यूं ही तरक्की करते रहें, माता लक्ष्मी और भगवान गणेश की कृपा आप पर बनी रहे। इसी शुभकामना के साथ आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जानकारी पसंद आए तो लाइक करें, सबके साथ शेयर करके पुण्य लाभ कमाएं और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी अवश्य प्रेषित करें। आइए दूर्वा के कुछ टोटके और उपाय जानते हैं जो आपके बहुत काम आ सकते हैं। कभी भी गंदी नाली के पास उगी हुई दूर्वा देवी देवताओं को नहीं चढ़ानी चाहिए। साफ और सुथरी साफ सुथरी जगह से आप दूर्वा निकालकर और भगवान को अर्पित करते हैं, तभी आपको मनोकामना पूर्ति में मदद मिलती है, तभी भगवान की कृपा आपको मिलती है। आपको लेनी है थोड़ी सी दूर्वा, साफ सुथरी दूर्वा, थोड़े से लेने हैं तिल और थोड़े से लेने हैं चावल। दुर्गा जी के मंत्रों से इनको अभिमंत्रित करना है और माता दुर्गा के नाम का जयकारा लगाते हुए ओम दुम दुर्गाय नमः या दुम दुम का जाप करते हुए आप अपने घर में बिखेरते हैं ये चीज़ें, तो दुर्भाग्य कैसा भी दुर्भाग्य हो तुरंत टल जाता है और सौभाग्य आपकी ज़िंदगी में तुरंत आने लगता है। ऐसा प्रताप होता है टोटकों का। ऐसा करने से आपके अंदर एनर्जी आती है और आपकी कर्म शक्ति जागृत हो जाती है। आपको लाइफ का पर्पस समझ में आता है कि आपको क्या करना है, क्या उद्यम करना है, क्या किस तरह से आपको पैसा कमाना है, ये आपको दिमाग में, मस्तिष्क में आने लगता है माता जी की कृपा से। दूर्वा का ऐसा प्रताप होता है। अगला उपाय है माता लक्ष्मी को कैसे प्रसन्न करें। माता लक्ष्मी को अगर आप चावल चढ़ाते हैं, दूर्वा चढ़ाते हैं और विनम्रतापूर्वक ये जाप करते हैं जो हम आपको बताने वाले हैं, तो आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। आपको ये जाप करना है ओम श्रीम श्रीये नमः या श्रीम ब्रिजी मंत्र जपें, ये आपको फ़ायदा दे सकता है और माता लक्ष्मी की कृपा भरपूर मात्रा में आपको मिलती है, यानी पैसा ही पैसा आपके जीवन में आता है जो आपको चाहिए। घर के आगे आजकल हम देख रहे हैं कारपेट आ रहे हैं, ग्रास के ग्रीन कारपेट। उस कारपेट का कोई महत्व नहीं है, लेकिन दूर्वा अगर आप अपने घर में किसी गमले में भी लगाते हैं उसका महत्व है।
तो ध्यान दीजिएगा, डेकोरेशन के नाम पे आपकी मर्ज़ी आप ले आइए, मैं ना तो खंडन कर रही हूँ ना समर्थन कर रही हूँ, लेकिन ग्रीन आर्टिफिशियल कारपेट अगर लगाते हैं तो सुंदरता तो बढ़ती है, इंटीरियर अच्छा होता है, लेकिन दूर्वा की जो वैल्यू है वो आप तभी समझ सकते हैं अगर आप घर के बाहर गार्डन लगाते हैं, दूर्वा लगाते हैं, घास लगाते हैं, मतलब ये माता लक्ष्मी को अट्रैक्ट करती है और आपके जीवन में पैसा ही पैसा आने लगता है। आर्टिफिशियल कारपेट लगाने से पैसा नहीं आता, पैसा वालों वालों के यहाँ हो सकता है, ये ऑलरेडी पुश्तैनी पैसा है या स्व अर्जित पैसा भी हो सकता है, वो लगा सकते हैं, लेकिन आप लगा के देखिए गमले में भी दूर्वा आपको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा। भगवान गणेश को 21 दाने चावल के चढ़ाएं और 21 दूर्वा चढ़ाते हैं तो भगवान गणेश की कृपा आपको मिलती है। गणेश जी के मंदिरों में प्राय दूर्वा मिलती भी है, मोली लपेटे हुई दूर्वा लोग बेचते भी हैं और उनका अर्निंग सोर्स भी है यही है, तो हमें बुरा नहीं मानना चाहिए। और किसी को मूल्य देकर आप दूर्वा चढ़ाते हैं तो उसका तो भला होता ही है, आपका भला भी हो जाता है। भगवान गणेश आप पर प्रसन्न होते हैं और भगवान गणेश आप पर प्रसन्न है तो आपके जीवन में कभी भी कोई कष्ट और विघ्न बाधाएं नहीं आती हैं। आपके हर काम, हर मनोरथ पूर्णता से पूर्ण होते रहते हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट कर अवश्य बताना। हम हैं astrologer और वास्तु कंसल्टेंट dr. Uma Shree, आपके हितैषी। ऐसे ही वीडियो लाते हैं जो आपको फ़ायदा पहुंचाते हैं। आज का वीडियो अगर, अगर आपको ज़रा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो हमारे चैनल dr. Uma Shree को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी के साथ में भगवान गणेश की जय, माता लक्ष्मी की जय, भगवान विष्णु की भी जय बोलें, इससे आपको लाभ होगा। Thank you so much.